क्या जब आप spray use करते हैं आपकी फीमेल पार्टनर को पता चल जाता है, या फिर क्या spray use करने से फीमेल पार्टनर को कोई साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं? हमने बहुत सारे स्प्रेज पे बात की है, बहुत सारे क्वेश्चंस को आंसर किया है, कब यूज करना चाहिए, क्या कॉन्डम यूज कर सकते हैं, क्या ओरल कर सकते हैं। इसके बारे में बात करने के बाद आज मैं बात करूंगी कि जब आप spray use करते हो तो आपकी फीमेल पार्टनर को क्या फील होता है, प्लस इसके साइड इफेक्ट्स क्या हैं, प्लस क्या उसे पता चल जाएगा और मेरी बेइज्जती हो जाएगी, सबके बारे में बात करेंगे। नमस्कार, मैं हूं Dr. Neha Mehta, मैं एक सेक्स काउंसलर हूं और पिछले काफी सालों से प्रैक्टिस कर रही हूं। अपनी हर वीडियो के माध्यम से सेक्स से जुड़ी सही जानकारी देने की कोशिश है। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करेंगे और ऐसे आने वाली वीडियोस के लिए कनेक्टेड रहेंगे। बहुत बार हम लोग जब spray का इस्तेमाल करते हैं तो हमें ऐसा पता नहीं होता है, क्योंकि आप मार्केट से बाय कर रहे हो तो आपको नहीं पता होता कि यार ये spray कितनी जल्दी पहले लगाना है, कहाँ लगाना है, पेनिस पे लगाना है, इसके आसपास वाले एरियाज पे लगाना है, कितनी देर का असर होगा और क्या इसका कोई स्मेल होगा, क्या मेरे पार्टनर को पता चलेगा। आज ये सारे क्वेश्चंस के आंसर करूंगी। पहला क्वेश्चन जो यहाँ पे ये आता है कि क्या spray use करने के बाद मेरे पार्टनर को पता चलेगा कि मैंने spray लगाया हुआ है? बिल्कुल भी नहीं। गलती सिर्फ ये नहीं करनी है कि spray use करते ही सेक्स करना है, ऐसे नहीं करना है। अगर आपको लग रहा है कि आज मैंने परफॉर्म करना है और मेरा टाइम एक्चुअली बहुत कम है, तो फिर अगर आप spray को ऑप्ट कर रहे हैं तो आपको एटलीस्ट 15-20 मिनट्स पहले spray करना है और उस spray को सूखने देना है, क्योंकि spray usually liquid form में, अ, है, तो अगर आप उसे spray कर रहे हैं तो थोड़ी देर के लिए आप फोर प्ले कर सकते हैं या कुछ और कर सकते हैं, लेकिन एग्जैक्टली उसको वजाइना में या पेनिट्रेशन नहीं करना है, क्योंकि यूजली वजाइना का जो, अ, पीएच है वो थोड़ा डिफरेंट है, मोरओवर वहाँ लिक्विड हो सकता है जिसकी वजह से spray का इफेक्ट खत्म हो सकता है। तो हो सकता है वो जो आपने यूज किया जिस पर्पस के लिए वो काम नहीं किया। अगर ये क्वेश्चन है कि क्या फीमेल पार्टनर को पता चल जाएगा, तो डेफिनेटली एक भी पर्सन उन्हें किसी भी तरीके से पता नहीं चल सकता कि आपने spray का इस्तेमाल किया है, अगर आप सूखने का इंतजार कर रहे हैं तो। दूसरा क्वेश्चन जो फीमेल से रिलेटेड पूछा जाता है कि मैम अगर मैं रेगुलरली spray use कर रहा हूँ तो क्या मेरी फीमेल पार्टनर को, अ, साइड इफेक्ट हो जाएगा या उनको जलन हो जाएगी। कई लोगों ने मुझे कमेंट में ये क्वेश्चन भी पूछा है कि मैम क्या मेरी बीवी प्रेग्नेंट है या बेबी है या फिर दूध पिलाती है, क्या उन केसेस में कोई प्रॉब्लम हो जाएगी? बिल्कुल भी नहीं। अगर आप, अ, spray को सूखने का इंतज़ार कर रहे हैं, सही तरीके से कर रहे हैं, मोर ओवर, अ, उनके वजाइना इश्यूज में बहुत ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो उनको इरिटेशन होना एग्जैक्टली पॉसिबल नहीं है अगर आप बहुत ज़्यादा spray का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो। कई लोग एक साथ में नौ नौ दस दस पफ यूज कर लेते हैं, उनको लगता है जितना ज़्यादा spray करेंगे ना उतना बेटर है। ऐसा नहीं है।
If you are using two to three puffs और अपने सिर्फ पेनाइल एरिया पे यूज़ कर रहे हैं, कहाँ एग्जैक्टली यूज़ करना है वो आप इस वीडियो को देख लीजिए। तो अगर आप सही तरीके से यूज़ कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपके पार्टनर को किसी भी तरीके के साइड इफेक्ट्स नहीं होने वाले हैं। तीसरी चीज़ का जो आपने ज़रूर ध्यान रखना है, जो कि क्वेश्चन बहुत कॉमन है कि मैम मैं ना spray ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरा जो पेनिस है वो ब्लैक हो रहा है या ऐसे हो रहा है। उसकी प्रॉब्लम ये है कि आप spray को धो नहीं रहे हो। जब आप परफॉर्म कर लेते हो, आपको सेटिस्फेक्शन अचीव हो जाए, उसके बाद हमेशा बोला जाता है कि वॉश your penis, तो अपने पेनिस को वॉश करो ताकि वो spray वहाँ से हट जाए। मोरओवर फीमेल पार्टनर को भी रिकमेंडेड है कि जैसे ही सेक्स कंप्लीट होता है, after some rest she can go and clean her vagina, wash कर लो नीचे वल्वा एरियाज को अच्छे से, उसके बाद आप दोनों में से किसी को भी साइड इफेक्ट्स नहीं होंगे। तो वॉश करना इंपॉर्टेंट है। अगर आप लगे हुए ही छोड़ रहे हो तो डेफिनेटली आप अपनी बॉडी को, अपनी वहाँ की स्किन को हार्म कर रहे हो। अब आप बोलोगे मैम किस तरीके का spray ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छा है, जिस पे हम ट्रस्ट कर सकते हैं? Go for Man Matters lidocaine topical endure spray. क्यों मैं इसे रेकमेंड कर रही हूँ? क्योंकि सबसे पहले तो ये इंडिया का सिर्फ इकलौता non burning alcohol free climax delay spray है। साथ साथ इसके ज़ीरो साइड इफेक्ट हैं, स्पेशली आपकी फीमेल पार्टनर को, जैसे बर्निंग, इचिंग या फिर spray का उन तक पहुंच जाना जिसे हम ट्रांसफेरेंस कहते हैं। क्विकली अब्जॉर्ब करेगा 10 से 15 मिनट में, बिल्कुल ट्रांसफर नहीं होगा आपके फीमेल पार्टनर को या फिर कपड़ों पे। ईजी अप्लाई है, spray बॉटल है, ईजिली कंफर्टेबल है। तो इंड्योर spray को निश्चिंत होके अगर आप spray को कहीं खोज रहे हो तो आप इसे डेफिनेटली ऑप्ट कर सकते हो। आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके बहुत से डाउट्स को क्लियर कर पाई है। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। बहुत सारी ऐसी वीडियोस लेकर मैं आती रहूंगी। और आपने भी spray यूज़ किया है, कुछ क्वेश्चंस है दिमाग में, कुछ पूछना चाहते हैं, नहीं समझ में आ रहा है, मुझे बताओ ताकि अगली वीडियो आपके टॉपिक को कवर करे।